अभी हम लोगों ने लास्ट टॉपिक में पढ़ा था अबाउट सीड ड्रिल ये हो गया traditional tools for sowing purpose. इसमें जैसे कि सीड ड्रिल में क्या होता है कि वह बहुत सारे प्लॉ लगे होते हैं, आयरन पीस लगे हुए होते हैं, जिसके थ्रू एक प्रॉपर डिफाइंड डिस्टेंस में जो है सीड जो होता है सॉइल में डाला जाता है, जिसके वजह से देखो an appropriate distance between the seeds is important to avoid overcrowding of plants. मतलब कि एक अप्रोप्रिएट डिफाइंड डिस्टेंस में प्लांट को अग, मतलब सीड को अगर डाला जाए सॉइल में, जिस तो उसके वजह से क्या होता है ओवर क्राउडिंग ऑफ प्लांट्स, मतलब एक ही जगह पे बहुत सारे प्लांट जो उगेंगे उस चीज़ से बचा जा सकता है। उसका इफ़ेक्ट ये हो सकता है कि अगर एक ही जगह बहुत सारे प्लांट उगते हैं तो क्या होगा कि वहाँ पे मतलब सॉइल तो यहीं पे एक जगह डिफाइंड है, यहाँ पे कम हुआ, यहाँ पे कम प्लांट उगे हैं, यहाँ पे फिर से ज़्यादा उगे हैं, तो इसके वजह से क्या होगा कि यहाँ पर जो भी प्लांट्स हैं वो कुछ दिन तक ग्रो करेंगे, फिर उसके बाद क्या होगा न्यूट्रिशन की यहाँ कमी हो जाएगी, न्यूट्रिएंट की कमी हो जाएगी, तो जिसके वजह से प्लांट को हार्म पहुँच सकता है। इस वजह से जो सीड ड्रिल मेथड होता है एक तरीके से ये बेटर ऑप्शन होता है for development of plant in well mannered, मतलब एक अच्छे तरीके से प्लांट के डेवलपमेंट के लिए बहुत ही अच्छा मेथड होता है। और इसके वजह से एक और भी चीज़ बहुत ज़्यादा बेनिफिटेड होता है, क्या है, this allows plants to get sufficient sunlight, nutrients and water from the soil. इसके वजह से क्या होता है कि जो प्लांट है प्रॉपर डिफाइंड प्लेस पे रहेगा तो उसको जो सनलाइट है वो बहुत ही अच्छे अमाउंट में मिलेगा, न्यूट्रिएंट जो है वो सॉइल से इक्वली मिलेगा, मतलब अच्छे से मिलेगा उसको, एक ही जगह ओवर क्राउडेड एरिया नहीं होगा, फिर वाटर भी जो है वो भी प्रॉपरली मिलेगा। नहीं तो क्या होगा कि एक ही जगह इकट्ठा एक जगह प्लांट उगाए तो उससे क्या हो सकता है ब्लॉकेज भी क्रिएट हो सकता है कि दूसरी जगह यहाँ पे बहुत सारे प्लांट हो गए तो इसके वजह से पानी का जो बहाव है दूसरे तरफ भी नहीं जा सकता है। So that's why seed by this method of seed drill we can sow seed in a proper and well defined manner. ठीक है, sometimes a few plants have to be removed from, from to prevent overcrowding. मतलब क्या होता है कि कभी-कभी कुछ प्लांट्स जो होते हैं उनको क्या किया जाता है, रिमूव किया जाता है ताकि ओवर क्राउडिंग मेथड ना हो, मतलब उस चीज़ को ताकि एक जगह जो भी है प्लांट इकट्ठे ना रहे और उसके वजह से प्लांट को हार्म नहीं पहुँचे।
देखो, अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है कि एडिंग मैन्यूर्स एंड फर्टिलाइज़र, मतलब जो मैन्यूर है और जो फर्टिलाइज़र है इसको क्यों ऐड किया जाना चाहिए जो है सॉइल में। देखो, ताकि देखो जो मिनरल्स होता है वो प्रॉपरली अगर सॉइल में डाला जाता है, अगर प्रॉपरली सॉइल में प्रोवाइड किया जाता है, उसके वजह से क्या होता है कि अगर जो भी मतलब जितना भी प्लांट के लिए ज़रूरत होगा मिनरल का, जो भी न्यूट्रिएंट प्रोडक्ट का, उसको वो क्या करेगा, सप्लाई करेगा, ठीक है, प्रॉपरली। और इसके वजह से प्लांट जो है हेल्दी होगा, बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रोडक्शन होगा, फार्मर को भी क्या होगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। कभी-कभी क्या होता है कि फार्मर्स जो है मतलब कुछ जो फार्मर्स है क्या करते हैं कि एक ही जगह पे रिपीटेडली मतलब एक ही जगह पे लगातार बार-बार कल्टीवेशन प्रोसेस करते हैं, वहाँ पे बार-बार जो है क्रॉप्स को उगाया जाता है। इसके वजह से क्या होता है कि वो धीरे वो ज़मीन क्या होता है धीरे धीरे बैरन होने लगती है, मतलब अनकल्टिवेटेड वो वहाँ पे अनुपजाऊ होने लगती है, जिसके वजह से भी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा हार्म पहुँच सकता है। तो और इस चीज़ से बचने के लिए भी सॉइल में जो होता है मिट्टी में मैन्यूर्स और फर्टिलाइज़र को ऐड किया जाता है for the prevention from this type of क्या सिचुएशन, मतलब इस तरह के सिचुएशन से बचने के लिए भी मैन्यूर और फर्टिलाइज़र को ऐड किया जाता है। देखो यहाँ पे दिया हुआ है continuous growing of crops makes the soil poorer in certain nutrient, मतलब एक ही जगह पे बार बार क्रॉप्स को उगाए जाने से क्या होगा, सॉइल न्यूट्रिएंट को बहुत कम अमाउंट में मतलब पुअर अमाउंट में कंटेन करेगा। इस वजह से फार्मर क्या करते हैं, बार बार मतलब हमेशा थोड़े थोड़े टाइम पे सॉइल में जो है मैन्यूर को ऐड करते हैं to replenish the soil with nutrient, मतलब न्यूट्रिएंट का प्रॉपरली अमाउंट में वहाँ पे मतलब सॉइल में प्रेजेंट रहे। इस प्रोसेस को मतलब adding of manures in the soil is termed as manuring, मतलब इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, मैन्यूरिंग कहते हैं, ठीक है। अगर इम्प्रॉपर मतलब अगर थोड़ा भी कम हुआ इम्प्रॉपरली मतलब प्रॉपर वे में अगर मैन्यूर को नहीं ऐड किया गया या फिर उसके लिए जो भी सफिशिएंट अमाउंट है वो नहीं प्रोवाइड, सफिशिएंट अमाउंट में मैन्यूर को सॉइल में ऐड नहीं किया गया, इसके वजह से क्या होता है, result in the weak plant, मतलब कमज़ोर प्लांट होगा, प्रॉपरली उसमें जो भी आ, उसके जो भी बेनिफिट्स होते हैं वो उसमें नहीं पाए जाएँगे क्योंकि वो वीक होगा, कमज़ोर होगा। So that's why we have to add manure in the plants.
Now we are going to discuss about uh, the
Definition of manure that is uh, it is uh, the organic substance and which is obtained from the decomposition of plant and animal waste. मतलब कि देखो ये मान लो कोई लिविंग बॉडी है, इसके लिए जैसे ये अपना फ़ूड लेती है, ठीक है, फ़ूड ले, ये सेल जो है लिविंग सेल ये अपना फ़ूड लेता है फॉर इट्स सर्वाइवल प्रोसेस, मतलब खुद को जो है सर्वाइव करने के लिए ये अपना फ़ूड लेता है। तो जो फ़ूड अब जब इसके सेल में गया तो इसके लिए जो भी यूज़फुल प्रोडक्ट हो गया, मतलब इस फूड से जो भी इसके लिए नीड फुल सब्सटेंस हो गया वो इसको एब्जॉर्ब कर लिया, और इसके बाद जो भी वेस्ट मटेरियल हो गया वो उसको क्या कर देता है, रिमूव आउट कर देता है, ठीक है। तो वही वेस्ट मटेरियल जो लिविंग बॉडी के थ्रू या फिर प्लांट के थ्रू जो भी वेस्ट मटेरियल डिकम्पो वो ऑब्टेन होता है, रिमूव आउट होता है, वही डिकम्पोज होकर के मतलब कि मतलब कि सड़ करके, सड़ने का जो प्रक्रिया होता है ना उसी में, मतलब वेस्ट मटेरियल जब सड़ करके सड़ सड़ गल जाता है तो उससे क्या बनता है, मैन्यूर बनता है। ओके, अब हम लोग पढ़ेंगे कि जो भी वेस्ट मटेरियल है उसको डिकम्पोजिशन प्रोसेस उसमें कैसे होता है, उसको डिकम्पोज कैसे किया जाता है। तो उसके लिए प्रोसेस ये होता है कि जो फार्मर्स होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं कि जैसे कि मतलब एक टैंक जैसा पिट गड्ढा खोद देते हैं और फिर उसमें जो भी वेस्ट मटेरियल होता है, वेस्ट प्रोडक्ट होता है, उसको क्या करते हैं, डालते जाते हैं, डालते जाते हैं और फिर उसको कुछ दिनों के लिए छोड़ देते हैं ताकि वो सड़े गले, और उसके बाद जब वो अच्छे से सड़ गल जाता है तो उसके उसके सड़ने डिकम्पोजिशन प्रोसेस के बाद क्या बनता है, मैन्यूर बनता है। और जो हम लोग डिकम्पोजिशन प्रोसेस मतलब क्या होता है, सड़न, मतलब जो सड़ता है, decomposition process is caused by, मतलब किसके द्वारा होता है डिकम्पोजिशन प्रोसेस, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू होता है। आइए इधर। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, फर्टिलाइजर्स के बारे में। पहले हम लोग पढ़े किसके बारे में, मैन्यूर के बारे में। मैन्यूर क्या होता है, ऑर्गेनिक सबस्टांस होता है जो कि कैसे ऑब्टेन किया जाता है, by the decomposition of plant and animal waste के थ्रू। और फर्टिलाइजर क्या होते हैं, ये होते हैं केमिकल सबस्टांस, ठीक है, जो कि फैक्ट्रीज वगैरह में, देखो fertilizers are produced in factories, मतलब फर्टिलाइजर को कहाँ प्रोड्यूस किया जाता है, फैक्ट्रीज वगैरह में इसको प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। और मैन्यूर को कहाँ किया जाता है, इसको डिकम्पोजिशन प्रोसेस के द्वारा कहीं भी मतलब एक डंपिंग साइट बना करके फिर वहाँ पे जो भी वेस्ट होते हैं, एनिमल वेस्ट या फिर प्लांट वेस्ट, वहाँ पे डाल करके इसको सड़ाया गलाया जाता है और फिर इसके बाद मैन्यूर क्रिएट होता है। बट फर्टिलाइज़र जो होता है फैक्ट्रीज में बनाया जाता है और ये किस चीज़ से बने होते हैं, केमिकल सबस्टांसेस से बने होते हैं, जो कि मतलब आगे इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। एज फॉर एग्जांपल फर्टिलाइजर्स का देख लेते हैं कुछ, जैसे कि क्या होता है, यूरिया हो गया, अमोनियम सल्फेट हो गया, सुपर फॉस्फेट हो गया, पोटैश हो गया, एटसेट्रा, और भी बहुत सारे होते हैं। लेकिन एक एक चीज़ देखो, मैन्यूर और फर्टिलाइज़र हम लोग पहले भी इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं दोनों के बारे में कि मैन्यूर और फर्टिलाइज़र क्या होते हैं, दोनों को किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, फॉर प्रोवाइडिंग प्लांट न्यूट्रिशन, मतलब प्लांट को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए मैन्यूर और फर्टिलाइज़र का यूज़ किया जाता है, ठीक है। देखो अब हम लोग इसमें देख लेंगे कि what is the use of fertilizer, fertilizer का क्या यूज़ होता है। इसका ये यूज होता है कि help farmers to get better yield of crops, मतलब ये क्या करता है, मदद करता है फार्मर को कि अच्छे तरीके का, मतलब एक अच्छा क्वालिटी का जो है क्रॉप क्या हो सके, मिल सके उसे, उसको। लेकिन इसका बैड इफेक्ट भी क्या हो, हो सकता है कि एक्सेस यूज ऑफ फर्टिलाइज़र, मतलब बहुत ज़्यादा अमाउंट में अगर फर्टिलाइज़र को यूज़ किया गया तो उसके वजह से क्या होगा, सॉइल जो होगा, सॉइल मतलब जो भी जहाँ पर जिस भी फील्ड में इस चीज़ को मैन फर्टिलाइज़र को यूज़ किया जाएगा वो क्या होगा, धीरे धीरे बहुत ज़्यादा अमाउंट में अगर फर्टिलाइज़र को यूज़ किया जाएगा तो धीरे धीरे वो क्या होगा, उसकी फर्टिलिटी जो है वो कम हो जाएगी, मतलब उपजाऊ वो भूमि उपजाऊ कम हो जाएगा। और अगर हमेशा ऐसे ही कॉन्टीन्यूअस होते रहा इसका यूज़ फर्टिलाइज़र का तो वो धीरे धीरे क्या हो जाएगी, भूमि वो क्या हो जाएगी, बंजर हो जाएगी, मतलब बैरन लैंड हो जाता है। इस वजह से हम लोग ये क्या करते हैं, so for to maintain the fertility of soil, मतलब कि जो सॉइल की फर्टिलिटी होती है उसको मेंटेन करने के लिए we have to use manure, मतलब हम लोग मैन्यूर का यूज़ कर सकते हैं इंस्टीड ऑफ फर्टिलाइज़र, फर्टिलाइज़र के अलावा, ठीक है। देखो हम लोग क्या कर सकते हैं कि मैन्यूर को यूज़ कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ फर्टिलाइज़र, मतलब फर्टिलाइज़र के जगह पे हम लोग मैन्यूर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एक तरीके से क्या होता है, ऑर्गेनिक होता है, ठीक है। इसके वजह से सॉइल को जो है नुकसान नहीं पहुंचेगा और फर्टिलिटी मतलब जो फर्टिलिटी होता है, उपजाऊ उपजाऊ शक्ति जो होती है मिट्टी की, वो भी क्या होती है, बनी रहती है और भी इंक्रीज भी होती है मैन्यूर्स के थ्रू, ठीक है। So that's why we can use manure. और एक तरीके से हम ये भी कह सकते हैं कि manure using use of manure is better, better as comparison with fert as comparison with fertilizer, ठीक है। और क्या लिखा है, and leave the field uncultivated in between two crops. और एक और भी चीज़ होता है फर्टिलिटी, सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करने के लिए कि जो एग्रीकल्चरल फील्ड है, एग्रीकल्चरल फील्ड उसको क्या कर देते हैं कि वहाँ पर दो क्रॉप मतलब दो सीज़न होता है जिसमें कि मतलब एक तरीके से एक सीज़न में एक क्रॉप हुआ, फिर दूसरे सीज़न में दूसरा क्रॉप हुआ, तो ये दो सीज़न तक उस सॉइल पे हम लोग क्या करेंगे, कोई भी एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस नहीं करेंगे, मतलब कि क्रॉप को नहीं उगाया जाएगा। तो इसके वजह से क्या होता है कि जो है सॉइल जो है वो फिर से अपनी फर्टिलिटी को क्या करती है, रीगेन कर लेती है। So that's why we can leave field uncultivated in between two crops. देखो एक और भी चीज़, एक पॉइंट हम लोग से छूट गया, वो क्या है, it it is it also become the source of water pollution, मतलब कि ज़्यादा फर्टिलाइज़र का ज़्यादा यूज़ करने की वजह से क्या हो सकता है कि वाटर पॉल्यूशन का भी प्रॉब्लम होता है। मतलब कि क्या होगा कि पानी के साथ वो फील्ड में क्या होता है, जैसे कि क्रॉप वगैरह जहाँ भी उगाया जाता है वहाँ पे पानी दिया जाता है, मतलब इरिगेशन सिस्टम होता है, इरिगेट किया जाता है। तो जो भी पानी आ, मतलब उस फील्ड में डाला जाएगा, कभी कभी क्या होता है वो पानी के साथ उसके वजह से वो पानी क्या होगा कि आ, वो भी पॉल्यूटेड होगा। तो इस वजह से हम लोग ज़्यादा यूज़ फर्टिलाइज़र के ज़्यादा यूज़ करने से हम लोगों को बचना चाहिए। अब हम लोग देखते हैं कि और भी क्या क्या मैन्यूर के यूज़ हो सकते हैं। इसमें देखो और क्या हो सकता है कि improve the soil texture as well as its water retaining capacity, मतलब कि water retaining capacity, water holding capacity भी अच्छी होती है मैन्यूर के यूज से। फिर सॉइल टेक्सचर मतलब सॉइल की क्वालिटी भी अच्छी होती है। It replenishes the soil with all the nutrients, मतलब कि ये क्या करता है कि जो सॉइल है उसमें फिर से मतलब रिगेन करने की कैपेसिटी को डेवलप करता है। मतलब मैन्यूर के यूज से सॉइल में उसके जो भी न्यूट्रिएंट होते हैं उसको फिर से रिगेनिंग कैपेसिटी प्रोवाइड करता है। देखो another method of replenishing the soil with nutrient is through crop rotation, मतलब क्रॉप रोटेशन के थ्रू भी सॉइल का जो न्यूट्रिएंट है उसको रिप्लेस किया जा सकता है। मतलब फिर से अच्छी मतलब जो भी न्यूट्रिएंट रिच जो सॉइल होता है उसको बनाया जा सकता है। कैसे? क्रॉप रोटेशन के थ्रू। अब ये क्रॉप रोटेशन होता क्या है? देखो क्रॉप रोटेशन होता है ग्रोइंग डिफरेंट क्रॉप्स अल्टरनेटिवली, मतलब कि अलग अलग क्रॉप्स को, जैसे कि मान लो कि यहाँ पे चना हो गया, फिर गेहूँ हो गया, ये चना गेहूँ ठीक है, फिर चावल हो गया। तो क्या करेंगे कि एक बार एक एक फील्ड है तो इसमें एक बार अगर चना को बोया गया, ठीक है, चना उगाया गया, तो फिर उसके बाद क्या करेंगे, गेहूँ को उगाएंगे, फिर उसके बाद चावल को उगाएंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इस फील्ड पे चना को उगाए तो सिर्फ चना ही लगातार उगाते रहेंगे। तो इस तरीके क्या होता है कि जो न्यूट्रिएंट जो होता है फर्टी जो भी मतलब न्यूट्रिएंट जो होता है सॉइल में वो धीरे धीरे कम होने लगता है। लेकिन अगर हम क्या करेंगे कि क्रॉप रोटेशन प्रॉपर्टी अगर हम अपनाते हैं तो इससे क्या होता है कि सॉइल की फर्टिलिटी बनी रहती है, सॉइल फर्टाइल रहता है और एग्रीकल्चर के लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब हम लोग देखते हैं difference between fertilizer and manure. पहला देखो, fertilizer is an inorganic salt, मतलब इनऑर्गेनिक, ये ऑर्गेनिक नहीं होता है। हम लोगों ने फर्टिलाइजर के डेफिनेशन में क्या पढ़ा था कि इसको फैक्ट्रीज में बनाया जाता है, मतलब इसको फैक्ट्रीज के थ्रू बनाया जाता है। और बट मैन्यूर क्या होता है, ये ये डिकम्पोजिशन प्रोसेस के थ्रू बनाया जाता है by the decomposition of waste material of plant and animal, मतलब कि प्लांट और एनिमल के वेस्ट को सड़ा गला करके मैन्यूर का फॉर्मेशन होता है। देखो क्या दिया, manure is a natural substance obtained by the decomposition of cattle dung, human waste and plant plant residues. मतलब कि डिकम्पोजिशन मतलब कैटल डंग मतलब कि जो भी पशु के जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, ह्यूमन वेस्ट जो होता है, प्लांट रेसिड्यू होता है, ये सब के डिकम्पोजिशन, ये सब का जो भी वेस्ट मटेरियल होता है, ये सबको सड़ा गला करके क्या चीज़ का फॉर्मेशन होता है, मैन्यूर का, जो कि बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है किसके लिए, प्लांट के लिए। देखो fertilizer is prepared in factories, ठीक है, और fertilizer does not provide any humus to the soil. मतलब कि आ, ये देखो फर्टिलाइज़र के वजह से क्रॉप की अच्छी प्रोडक्टिविटी हो सकती है, बट जो एक जो क्या बोलते हैं, एक फर्टिलिटी जो होती है कि सॉइल का जो भी मतलब फर्टे अपना जो भी फर्टिलिटी लेवल होता है उस चीज़ को ये और बढ़ा नहीं सकता है, ठीक है। अगर क्योंकि हम लोगों ने अभी मतलब ये क्या करता है कि ये एक तरीके से तो मतलब इनऑर्गेनिक सॉल्ट है और जिसके वजह से बहुत ज़्यादा अमाउंट में अगर सॉइल में यूज़ होगा तो उसके वजह से क्या होगा कि जो भी मतलब जो भी फर्टिलिटी सॉइल का अपना भी होगा वो धीरे धीरे क्या होने लगता है, कम होने लगता है। So that's why it does not, we can say that it does not provide any humus to the soil. देखो चौथा में क्या दिया, fertilizers are very rich in plant nutrients like nitrogen, phosphorus and potassium. मतलब फर्टिलाइजर में क्या बहुत ज़्यादा अमाउंट में होता है, पाया जाता है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, जो कि क्या होता है, प्लांट का न्यूट्रिएंट प्रोडक्ट होता है। मतलब कि जो भी प्लांट को सर्वाइव करने के लिए हम लोग न्यूट्रिएंट को क्या पढ़े थे कि न्यूट्रिएंट मतलब जो भी ऐसा सबस्टांस जिसमें न्यूट्रिशन रहता हो, न्यूट्रिशन मतलब कि उसका भोजन, ठीक है। तो प्लांट न्यूट्रिएंट मतलब प्लांट का जो भी न्यूट्रिशन के लिए जो भी चीज़ें ज़रूरी होती हैं वो किसमें जा, वो किसमें, इसमें मतलब इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में भी अगर डाला जाए तो ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और एक तरीके से इसमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम होता है। अब हम लोग मैन्यूर के बारे में देखेंगे। Manure can be prepared in the field, जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा कि फर्टिलाइजर को कहाँ प्रिपेयर किया जाता है, फैक्ट्रीज में, बट मैन्यूर को हम कहीं भी ओपन फील्ड में डंपिंग साइट बना करके वहाँ पर हम लोग मैन्यूर को प्रिपेयर कर सकते हैं। और मैन्यूर क्या करता है, manure provides a lot of humus to the soil. मतलब मैन्यूर क्या करता है कि बहुत ज़्यादा अमाउंट में सॉइल को ह्यूमस प्रोवाइड करता है और फर्टिला फर्टाइल फर्टिलिटी प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हमेशा मतलब सॉइल में जो होता है, जो भी न्यूट्रिएंट्स होता है सॉइल का अपना उस चीज़ को रिगेन करने के लिए मतलब फिर से उस चीज़ को अचीव करने के लिए या फिर मतलब उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए न्यूट्रिशनल कैपेसिटी को मेंटेन करने के लिए मैन्यूर्स जो है वो क्या है, वो क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। Manure is relatively less rich in plant nutrients. जैसे कि manure as comparison with the fertilizer, अगर फर्टिलाइज़र से कंपेयर करते हैं तो मैन्यूर के अंदर, मैन्यूर में जो है, जो प्लांट न्यूट्रिएंट होता है वो थोड़ा कम अमाउंट में पाया जाता है as comparison with the fertilizer. मतलब फर्टिलाइज़र से अगर हम कंपेयर करते हैं तो मैन्यूर में जो भी प्लांट न्यूट्रिएंट, जो भी प्लांट को जितने अमाउंट में न्यूट्रिएंट चाहिए, जो भी प्लांट के लिए जो भी न्यूट्रिशन होता है वो क्या होता है, कम अमाउंट में पाया जाता है। But it is better option for every farmer और फॉर एवरी वन, और ये भी कह सकते हैं फॉर सॉइल ऑल्सो। कुछ और भी देख लेते हैं कि एडवांटेजेस ऑफ मैन्यूर क्या है, मतलब मैन्यूर का विशेषता क्या हो सकता है। The organic manure is considered better than fertilizer, मतलब कि जो ऑर्गेनिक मैन्यूर है उसको हम लोग फर्टिलाइज़र से अगर कंपेयर करते हैं तो ये क्या हम, ये क्या हम लोग पाते हैं कि मैन्यूर क्या है, एक बेटर ऑप्शन है फॉर द यूज़, मतलब कि यूज़ करने के लिए सॉइल में या फिर क्रॉप्स के लिए हमारे लिए मैन्यूर एक बेटर ऑप्शन है। दिस इज़ बिकॉज, ये इसलिए क्योंकि it enhances the water holding capacity of the soil, क्योंकि ये क्या करता है कि सॉइल को वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा प्रोवाइड करता है ताकि जो, जो भी मिट्टी है उसको पानी को अच्छे से पकड़ पाए, ठीक है। It makes the soil porous during due to which exchange of gases becomes easy. मतलब ये क्या करता है कि मिट्टी को इस तरीके प्रिपेयर करता है ताकि एयरेशन प्रॉपर्टी बनी रहे, ताकि हवा का आना जाना बना रहे, जिससे कि कार्बन डाइऑक्साइड का जो है कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट को अच्छी तरीके से रूट्स के थ्रू भी मिल सके और वहाँ का भी जो पार्ट है बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करे। और तीसरा पॉइंट क्या है, it increases the number of friendly microbes. और मैन्यूर के वजह से, ठीक है, जो सॉइल में जो भी माइक्रोब्स, जो भी मिट्टी में माइक्रोब्स होते हैं, नेचुरल माइक्रोब्स, उनकी उनकी क्या होती है, वो उनके नंबर्स क्या होते हैं, इंक्रीज होते हैं, ठीक है, जिसके वजह से सॉइल की जो फर्टिलिटी होती है वो बनी रहती है, ठीक है। और माइक्रोब्स के प्रेजेंट रहने के वजह से माइक्रोब्स भी क्या करते हैं, प्लांट के ग्रोथ में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। जो माइक्रोब्स सॉइल में प्रेजेंट होते हैं, जो जो कि क्या करते हैं, प्लांट की ग्रोथ में, डेवलपमेंट प्रोसेस में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। चौथा पॉइंट ये है, it improves the texture of soil. मतलब मैन्यूर्स के यूज़ के वजह से टेक्सचर ऑफ सॉइल मतलब क्या होता है, मिट्टी की बनावट, मतलब कि जो मिट्टी का जो भी बनावट है या फिर उसकी ऑल ओवर हम उसका कह सकते हैं फर्टिलिटी, उसका एयरेशन प्रॉपर्टी, जो कुछ भी है वो सारी क्या करती हैं, जो भी क्वालिटीज़ हैं, एक तरीके से क्वालिटी कह सकते हैं, सॉइल की क्वालिटी जो है वो क्या होती है, इम्प्रूव होती है। ओके।